केरल में एक प्रसद कहावत है चूहों के डर से घर जला दो चूहों को सबसे अधिक खत्रा माना जाता है लेकिन केरल के कुंडाई थोड़ के वेलिल्ला वयाल के मूल निवासी फिरोस खान अलग लीग पर चलना पसंद करते हैं उन्होंने चूहों से छुटकारा पाने के लिए अपना घर नहीं चलाया बलकि अपना पूरा घर चूहों के लिए दे दिया है फिरोस का घर चूहों से भरा है और यही इस उद्यमी के लिए आय का मुख्य स्तरोथ है मैंने इसे सबसे पहले जिग्यासा से शुरू किया तब मुझे समझा आया कि वे इतनी तेजी से प्रजनन करते हैं और मैं इसका इस्तेमाल किसी और चीज के लिक्यों नहीं कर सकता अब वे अन्य जानवर के भोजन के रूप में और पालतु जानवर के रूप में भी उपयोग किये जा रहे हैं इसलिए मैंने इसका अध्यन किया और इसके प्रजनन में सुधार के तरीकों का पता लगाया सफेद, काले, भूरे और एमबर विभन रंगों के एक हजार से अधिक चुहे पिंजरों और विश्य शिरूप से डजाइन किये गए बरतनों में बढ़ रहे हैं जो फिरोज के घर की छट पर स्थापित हैं चुहों की सुविधा के लिए विश्य शिरूप से डजाइन किये गए खिलानी भी हैं चुहे की पिंजरों और बरतनों के फर्ष लकडी की धूल से भरे हुए हैं फिरोज वास्तव में अपनी इस बेश कीमती संपत्ती की अच्छी तरह से देखभाल करते हैं वे उन्हें अनाच, फल और सबजिया खानी के रूप में उखलब्द कराते हैं वे अपने चुहों को पिंजरों के साथ चुहे प्रेमियों को देने के लिए भी तैयार हैं फिरोज ने बहुत छोटी उम्र से ही जानवरों से प्यार करना शिरू कर दिया था जब वे सिर्फ आठ साल के थे तब उनका पहला जुनून सजावटी मच्छियों की खेती करने का था फिर उन्होंने लबर्ड्स, खरगोश, बटेर मुर्गी, बतक और यहां तक की बिलियों को पालना शिरू किया वे तब भी कुछ अलग करना चाहते थे और उन्होंने अपने खेतों में खाने योग्यकीडे उगाना शिरू कर दिया अंत में चुहों की खेती में उतर गए, फिरोज ने आगे भी अपने प्रयोग जारी रखने की कसम खाई जब मैं पीछे मूड कर देखता हूँ, तो मैं एक सफलता की राहा पर होता हूँ मैं विविन भीशियों और खेती में परशिक्षन प्रदान करता हूँ किसान को उप्रदान किये जाने वाले इस तरह के प्रशिक्षन में मैं कोई पैसा नहीं लेता हूँ उन्होंने अपने किसी भी उद्यम में किसी की कोई मदद नहीं भी उनका दर्शिन और दृष्टी कोन स्पष्ठ है उन्हें ऐसे प्रियोग करने का साहस इसलिए मिलता है कि ये उनका अपना है ताकि उद्यम विफल होने पर भी उन्हें किसी को कोई स्पष्टी करण नहीं देना पड़ेगी फिरोज का चूहों से प्यार तब शिरु हुआ जब उन्हें कुछ चूहे मिले जो उसके दोस्त विद्देश से लाए थे उन्होंने इसके व्यवसाइक मुल्य को समझा और सजावटी चूहों के पालन की और रुख किया उनकी पत्नी जसीला, बेटे शाहुल खान और शाहबास खान उनकी मदद करते हैं चूहों का गरबकार 19-21 जनों का होता है हर प्रसब में चूहे 8-21 शिश्यों को जन देते हैं फिरोज उन लोगों को आदे घंटे का प्रशिक्षन भी देते हैं जो उनसे पाल तूजानवर के रूप में चूहे खरीते हैं इस काम में 70 प्रतिशत समझ मैंने अपने अनुबहों से हाशिल की है अब अगर मैं कुछ सुझाव लेना चाहता हूँ तो मैं हजारों लोगों को जानता हूँ लेकिन जब मैंने शुरुआत की थी तो मैं किसी को नहीं जानता था और कोई मदद नहीं थी खुद से चीज़े करने से अच्छी बात ये है कि असपल होने पर भी मुझे कोई इसपस्टी करन देने की आपशकता नहीं है मैं किसी से उपर नहीं हूँ या नीचे नहीं हूँ इसलिए अगर नुकसान होता है तो वह मेरा मैंने कई भार पैसे गवाएं भी हैं लेकिन अगर मैं कुल मिला कर देखता हूँ तो केवल मुनाफ़ा कमाया है उन्होंने अपने अनुभव साचा करने के लिए दो पुस्तकें भी प्रकाशित की हैं वे अब अपनी तीसरी पुस्तक अनाम नलकूम ओमानकल और मिचू वेकन औरू मुयाल डाइरी जिनका मतलब है पालतू जानवर जो राजस्वत्रदान करते हैं याद रखने के लिए एक खरगोश डाइरी पर काम कर रहे हैं अपने अनुभवों को जनता के साथ साचा करने के लिए उनका यूट्यूब चैनल खान का होमपेट भी है 2400 घंटे लगातार खबरे देखने के लिए डाउनलोड करें ETV भारत है झाल